पाकिस्तान में हिंदूओं की आस्था पर कटरपंती हावी है। पहले की मंदिर के पुजारी और वहां मौझूद लोग कुछ समझ पाते कटरपंतियों ने मंदिर में जम कर तोरफोर की। इन कटरपंतियों ने सिर्फ मंदिर ही नहीं तोड़ा, अंदर रखी भगवान की मूर्तियों को भी खंडित कर दिया। दिवारों पर लगी भगवान की तस्वीरों को भी तोड़ दिया गया। दरसल कटरपंतियों की भी ने एक बच्चे पर पेगंबर की इशनिंदा का आरोप लगाया था। बिना किसी ठोज सबूत के इन लोगों ने बच्चे की इशनिंदा के बहाने अपने नापाक मनसूबों को अंजाम दे डाला। इन लोगों का असल मकसद मंदिर और हिंदूों की आस्था पर चोट पहुँचाना था। इन्हें और कोई बहाना नहीं मिला तो इन्होंने एक बच्चे की बातों की आड़ में मंदिर में जम कर तोड़ फोड की। मंदिर के पास रहने वाले इस्थानिये हिंदूों का आरोप है कि उन्हें यहां लगातार प्रताडित किया जा रहा है। मंदिर में तो फोड सिर्फ हिंदूों की आस्था पर ही चोट नहीं है। ये पहली बार नहीं है जब पाकिस्तान में ऐसे वाक्य हुए हैं। को तोड़ना सिर्फ हिंदूों की आस्था पर ही चोट नहीं था ये हिंदूों के साथ पाकिस्तान के धोकfilled का भी सबूत था अज़ादी और बटवारे चे बाध सही पाकिस्ताना में हिंदू अपने वजूत के लिए लड़ रहे हैं कराची में रहने वाले हीं हिंदू को बे सहारा महसूस करते हैं इन हिंदू के भरोसे को एक बार फिर पाकिस्तान के तोरे चरित्र ने कुचल दिया है अपनी कर्टूतों पर परदा डालने के लिए पाकिस्तान ने कोरोना महमारी का सहारा लिया महमारी की वज़े से मंदिर को भी कुछ महीने पहले का मिल गया जब मंदर के पुजारी मंदर खोलने पहुंचे तो वहां उन्हें मलबे का ठेर मिला मंदर की मूर्तियां और कीमती सामान भी गायब थे फिल्हाल ये मंदर हिंदूों के लिए सिर्फ आस्था का प्रतीक ही नहीं था ये मंदर कराची में रहने वाले तमाम का एहम हिस्सा भी था यहीं वज़ा है कि यहां रहने वाले ज्यादतर हिंदूों ने मंदर के आज पास ही अपना आश्याना भी बना रखा था लेकिन पाकिस्तान सरकार को इन परिवारों के आश्याने पर भी रहम नहीं आया प्रसाशन के बुल्डोजर ने इन हिंदूों क्या मकानों को निस्तानाबूत कर दिया इन तमाम हिंदू परिवारों के सिर से उनका अश्याना चीन लिया विरो रिपोर्ट भारत तर